नमस्कार दोस्तों, भगवान आप सभी का भला करे और आपकी सारी इच्छाएं मनोकामनाएं पूरी हों। दोस्तों आज मैं आप सभी को इस हाथ से रिलेटेड महत्वपूर्ण जानकारी व्यक्त करूंगा और यहाँ पर सर्वप्रथम आपके फिंगर के एनालिसिस के बाद इस पूरे पाम का एनालाइज करते हुए आपके जितने भी प्रश्न हैं उन सभी का आंसर भी ओवरऑल palm reading के दौरान कवर किया जाएगा। तो यहाँ देख सकते हैं कि फिंगर का लेंथ आपके पाम के कंपेरिजन में शॉर्ट है, जो इंस्टेंट डिसीजन टेकिंग हैबिट को और फास्ट डिसीजन मेकिंग स्किल्स को, इमीडिएट वर्क करने की टेंडेंसी को और बहुत चुस्ती स्फूर्ति में काम करने के योगों को निर्मित करता है। इस कंडीशन में यह इम्पेशेंट नेचर क्रिएट करता है, क्योंकि किसी भी चीज़ को पाने की चाहत बहुत जल्दी देखने को मिलती है और जब फिंगर में ऐसे गैप मेंटेन हो तो ये pure independent nature approach create करता है। तो कभी किसी के अंडर में कंफर्टेबली वर्क नहीं कर पाते, क्योंकि खुद के रूल्स रेगुलेशन एथिक्स मन मुताबिक काम करना, इंडिपेंडेंटली वर्क करना, किसी के अंडर में कंफर्टेबली वर्क ना कर पाना या किसी की ज़्यादा सुन ना पाना और अधिक खर्चीलापन होना, ये सारे कॉम्बिनेशंस यहाँ पर देखने को मिलते हैं। और जो लिटिल फिंगर की लेंथ है वो शॉर्ट है, क्योंकि थर्ड फिंगर के फर्स्ट फोर तक नहीं पहुँच पाता, तो थोड़ा सा कम्युनिकेशन स्किल्स वीक होता है। स्टेज फियर देखने को मिलता है, बचपन में भी अपोजिट जेंडर या स्ट्रेंजर से बातचीत करते समय हिचकिचाहट, घबराहट महसूस होना, और जो मैनेजमेंट है वो थोड़ा सा वीक होने के कारण कभी एक समय पर एक से ज़्यादा काम करना से आपको बचना चाहिए, क्योंकि उस कंडीशन में हर काम में देरी, अड़चन, बाधा, रुकावट क्रिएट हो सकता है। इसलिए अगर एक समय पर एक ही काम करें तो हर काम में परफेक्शन या स्टेबिलिटी देखने को मिलेगा। बार्गेनिंग स्किल्स थोड़ी सी वीक रहेगी, इसलिए मार्केटिंग सेंस या नॉलेज थोड़ा सा कम देखने को मिलेगा। थर्ड फिंगर के लिए ज़्यादा स्ट्रॉन्ग है, तो जो कि रिस्क टेकर बनाता है, तो कोई नया काम शुरू करने से पीछे नहीं हटेंगे और क्रिएटिविटी व आर्टिस्टिक क्वालिटी ज़्यादा देखने को मिलेगा। इसलिए हमेशा अपने काम में अपग्रेडेशन या माइनर चेंजेस करने की आदत भी आपके अंदर रहेगी। और फर्स्ट फिंगर के लिए थोड़ी शॉर्ट है, जो डाउन टू अर्थ और थोड़ा सा रिजर्व टाइप का पर्सनैलिटी देती है। और जब ये प्योरली इंडिपेंडेंट हो सेकंड फिंगर से, तो ये इंडिपेंडेंस ऑफ थॉट्स को इंडिकेट करता है कि आप जैसे जातक सुन सबकी लेंगे, लेकिन अंततः करेंगे अपने मन की और अपने खुद के ज्ञान, खुद के बुद्धिमत्ता पर ज़्यादा अमल करते हुए देखने को मिलेंगे। इस कंडीशन में ये बहुत ज़्यादा मोटिवेटेड, बहुत ज़्यादा inspirational type of nature personality और सेल्फ मोटिवेटेड बेसिकली पर्सनैलिटी को क्रिएट करता है। और इस कंडीशन में चाह करके भी किसी के सामने हाथ नहीं फैला पाते, बहुत ज़्यादा आप जैसे जातक अपने दम पर अत्यधिक काम करते हुए देखने को मिलते हैं। बाकी जो फिंगर के बीच में गैप है ये सब थोड़े से अधिक खर्चीलेपन को भी व्यक्त कर रहा है। फिंगर के ऊपर यहाँ देखेंगे तो सीधी खड़ी रेखाएं हैं जो फ्रेंडली नेचर एंड अप्रोच को भी क्रिएट करती है। थोड़ी बहुत यहाँ पर आड़ी रेखा और रिश्तों में थोड़ा अनबन मतभेद दे रही है, लेकिन सीधी खड़ी रेखाओं की श्रृंखला ठीक है, तो फ्रेंडली नेचर एंड अप्रोच तकरीबन ठीक है। और फिंगर के जो यहाँ पर नोट्स है ये डेवलप क्लियर कट नहीं है, जो कंफ्यूजिंग माइंडसेट की भी निशानी होता है। डिसीजंस प्रॉपरली ले नहीं पाते, किसी न किसी व्यक्ति विशेष के गाइडेंस से सपोर्ट की आवश्यकता पड़ती है डिसीजन लेने के लिए। फेलेंजेस यहाँ डेवलप ठीक है, आपका इंटरनल मार्क्स की स्थिति ठीक है, तो स्टेमिना, एनर्जी और रोग प्रतिरोधक क्षमता बढ़िया रहेगा। और थंब का साइज शॉर्ट होने के कारण टू द पॉइंट बात करना सुनना ही आप ज़्यादा पसंद करेंगे।
यव का चिन्ह यहाँ पर आपका डेवलप तकरीबन ठीक है, तो आलीशान घर का सुख भोग पाने में सक्षम रहेंगे। और फर्स्ट फैलेंस पर जब भी आड़ी रेखा होती है तो ये थोड़ा सा हाइपर टेंशन एंड वरीज देता है। जहाँ थम का जॉइंट पॉइंट है वहाँ पर मांसल कुल मिलाकर के अच्छा दिख रहा है, जिसके कारण ये स्टबन टाइप का नेचर एंड पर्सनैलिटी भी क्रिएट करता है। पाम का स्ट्रक्चर प्योर रेक्टेंगुलर शेप में कन्वर्ट हो रहा है, तो शारीरिक मेहनत के बजाय मानसिक मेहनत बहुत अच्छे से कर पाते हैं। Lots of dream and desire ambitions life के प्रति देखने को मिलता है। और इस कंडीशन को कहते हैं फायर एलिमेंट है, जो कि impulsive, emotional and impatient nature के साथ quick taking skills on the behalf of feelings को यहाँ पर इंडिकेट करता है। किसी भी प्रकार का रिस्ट्रिक्शन, ऑब्लिगेशंस लाइफ में एक्सेप्ट नहीं करते हैं। Pure open minded type of nature personality भी ये देता है। अब जुपिटर माउंट के रिगार्डिंग बात करेंगे तो जुपिटर माउंट पे यहाँ पर आपका क्रॉस का जो साइन है वो प्रोमिनेंट नहीं बन पा रहा है। जैसे यहाँ पर आप देख सकते हैं, एक तो यहाँ पर और एक इधर पर। तो ये जब प्रोमिनेंट क्रॉस का साइन नहीं बनता है तो लव अफेयर में सक्सेस मिलने के जो एक प्रकार से योग बनते हैं उसमें बहुत ज़्यादा डिफिकल्टीज यहाँ क्रिएट करता है। इसीलिए यहाँ पर आपकी बहुत सारी आड़ी रेखाएं देखने को मिलेगी जो एक प्रकार से फोर्स करती है कि मैरिज ही ना किया जाए, क्योंकि पहले के समय में ऐसी आड़ी रेखा ब्रह्म जो चर्या का पालन करते थे उनके हाथ में भी हुआ करता था। आज के समय में अगर ये होता है तो 98% केसेस में यह व्यक्ति को स्पिरिचुअल कनेक्शन बहुत स्ट्रॉन्ग कर देता है, धार्मिक किस्म की प्रवृत्ति उत्पन्न होती है, दान धर्म पूजा पाठ और दयालु किस्म की प्रवृत्ति आती है। लेकिन कुछ प्रतिशत केसेस में यह यह भी इंडिकेट करता है कि इस कंडीशन में एक, एक प्रकार से अगर रिलेशनशिप सक्सेसफुल ना हो पाया तो फिर मैरिज करने का कोई भी एक प्रकार से योग या सेंस आप जैसे जातकों की लाइफ में होता नहीं है। दूसरी बात यहाँ देखेंगे तो जुपिटर अपने आप में डेवलप सही है, तो जुपिटर जब ऐसा डेवलप्ड होता है तो सांसारिक या पारिवारिक सुख बहुत सही मिलता है। बचपन से, से ही सुख सुविधा समृद्धि सब चीज़ मौजूद होती है, किसी प्रकार के सुख सुविधा में कोई कमी नहीं होती, मदर फादर से हेल्प भी कुल मिलाकर के ठीक मिलता है। लेकिन सूर्य पर हम साफ साफ देख सकते हैं कि मल्टीपल साड़ी रेखाएं जो पिता से वैचारिक अनबन मतभेद की स्थिति दे रहा है, तो गुरु एट the end response जो है कहीं ना कहीं ठीक कर रहा है, बैलेंस करके चल रहा है कि सारे रिश्ते नाते आपके बैलेंस यहाँ पर पोजीशन में दिखाई पड़ रहे हैं। सैटर्न की स्थिति की बात करेंगे तो सैटर्न पर आपकी एक जो लाइन गई हुई है इसे ट्रूथ लाइन कहते हैं। इस कंडीशन में झूठ, फरेब, दिखावटीपन, धोखेबाजी जैसी चीज़ों से दूर होते हैं और बहुत ज़्यादा सत्य निष्ठावान या फिर न्यायप्रिय किस्म का व्यक्तित्व यह देता है। इस कंडीशन को अपॉर्चुनिटी लाइन भी कहते हैं। तो कभी भी लाइफ में पैसों की कोई कमी या फिर अपॉर्चुनिटी की भी इवन कोई कमी होती नहीं है। लेकिन शनि पर्वत पर जब भी आड़ी रेखा होती है तो ये मूड स्विंग्स के इश्यूज देने लगता है, जिसके तहत इमोशंस, फीलिंग्स में फ्लक्चुएशंस होना, रहते रहते बहुत ज़्यादा सीरियस हो जाना, प्रैक्टिकल हो जाना, इमोशनल हो जाना और भीड़ से अलग हो जाना या एकांत प्रिय किस्म का व्यक्तित्व हो जाना, डिपेंड करता है कैसा समय परिस्थिति है। ये रेखा हर काम में रुकावट देती है, इसलिए सेटिस्फेक्शन कभी किसी काम से जल्दी मिलता नहीं है। रुक रुक करके काम बनते हुए या फिर ऐन वक्त पर काम बिगड़ते हुए भी देखने को मिलता है।
यह रेखा चिंतन मनन भी कराता है, इसलिए बहुत ज़्यादा डीप थॉट्स या नेगेटिव थॉट्स या ओवर थिंकिंग भी यह देता है, इसीलिए थंब के ऊपर हाइपरटेंशन एंड वरीज देखने को मिला। और ये कॉम्बिनेशन इसलिए भी हो रहा है क्योंकि आपके हथेली में लूप ऑफ सीरियसनेस है और ये आकृति सैटर्न और सन को मिला करके बनती है और इस कंडीशन में अपॉर्चुनिटी बहुत अच्छी आती है लाइफ में, लेकिन उसको ग्रैब नहीं कर पाते। इसीलिए इस कंडीशन में रेगुलर बेस्ड मेडिटेशन करना चाहिए, योगा प्राणायाम करना चाहिए, जॉगिंग या फिर कहीं ना कहीं, अ, एक प्रकार से सुबह जल्दी उठ करके टहलना चाहिए। तो इस कंडीशन में जो फ्रेश एयर हमारे अंदर जाता है वो शनि को पूरी तरह से ठीक करता है, टॉक्सिन जो भी रहता है वो सब खत्म होने लगता है। तो इंटरनल पीस, हैप्पीनेस या फिर लक इन्हेंस होते हुए यहाँ पर फिर देखने को मिलता है। ये काम कर सकते हैं, कहीं पर जाकर के फ्री सेवा, जो भी श्रम सेवा हो सकती है वो आप जो है कर सकते हैं, चाहे वो कोई संस्थान हो या फिर आश्रम हो या फिर मंदिर हो। और इस कंडीशन में डोनेशन कुछ ना कुछ करते रहना चाहिए, खासकर शनिवार के दिन। डोनेशन इन द सेंस खाने पीने के रिगार्डिंग, जो मजदूर है उन, उन लोगों के रिगार्डिंग। तो सैटर्न की स्थिति बहुत सही होने लगती है और फिर जब ये सही होने लगेगा आपका सूर्य ऑटोमेटिकली ठीक हो जाएगा। और सूर्य जब ठीक हो जाएगा या ठीक होने लगेगा तो करियर के बिहाफ पे ग्रोथ होना शुरू हो जाएगा। इन द सेंस फोकस आपका अच्छा हो जाएगा, माइंड डाइवर्ट होना बंद हो जाएगा, डिज़ायर एम्बिशंस कंप्लीट होना शुरू होगा, अपॉर्चुनिटीज़ करियर के रिगार्डिंग स्ट्रांगली आना शुरू हो जाएगा। अब सेपरेट लक लाइन के बारे में देखें तो यहाँ पर आप देख पाएंगे कि मून लक लाइन की अवेलेबिलिटी है। मून लक लाइन वैसे ही कंफर्टेबल लाइफ स्टाइल देता है और जैसा कि हमने जुपिटर देखा तो वो बहुत अच्छे वेल प्लेस है, तो बचपन से आपको सुख सुविधा तो पर्याप्त मात्रा में मिली हुई है। यहाँ से जब भी मरकरी लाइन ऐसे निकलती है तो ये बिजनेस सेंस लक या इंडिपेंडेंट वर्क करने पर थोड़ा सा व्यक्ति को फोकस लेकर फोकस देने वाला होता है। अब यहाँ पर जो लक लाइन है वो माइंड लाइन पर रुकी हुई है, तो माइंड लाइन पर जब लक लाइन रुकती है तो खुद के लिए गए डिसीजन, बनाए गए योजना के अतिरिक्त अपने काम में परिवर्तन करते हुए देखने को मिलते हैं। और जब मेंटली फुल सेटिस्फाइड नहीं हो पाते तब जाकर जो लक लाइन है वो आगे नहीं बढ़ पाती है। तो यहाँ पर वही कॉम्बिनेशन हो रहा है कि यहाँ रेखा रुक रही है, फिर दूसरी एक अनदर लाइन यहाँ पर क्रिएट हो रही है, फिर अनदर एक लाइन जा रही है। तो ये इस बात को दर्शा रहा है कि काम तो कोई भी आपका शुरू हो जाता है मन मुताबिक, लेकिन मन मुताबिक प्रॉपर एंडिंग नहीं होता है। इसलिए proper internal peace, satisfaction, stability किसी काम में मिल नहीं पा रहा। और इसका जब आप रेमेडी करेंगे तो ऑटोमेटिकली सारे काम से परफेक्शन होना या सारे काम से सेटिस्फेक्शन मिलना, सारे काम से डिज़ायर पूरे होना शुरू हो जाएगा और मूड स्विंग जैसी चीज़ों में भी सुधार आपको अच्छा आएगा। अब सूर्य के ऊपर ही देखेंगे तो यहाँ पर आपको फिश सिंबल का साइन दिखेगा। फिश सिंबल का साइन व्यक्ति को कुलदीपक बनाता है। जो लोग अपने घर परिवार में सबसे ज़्यादा समृद्ध, प्रसिद्ध, खुशहाल या नामी होते हैं या जिनकी पहुंच बहुत बड़ी होती है, उनके हाथ में फिश सिंबल देखने को मिलता है। और यह पिता के अच्छी संपत्ति से लेकर के और यहाँ पर पिता को सारे सुख और घर परिवार को, कुल को सारे सुख पहुँचा पाने जैसे योगों को निर्मित करता है। जन्म स्थान से दूर प्रगति होता है, फॉरेन से कनेक्शन होते हुए देखने को मिलता है, टॉप पोजीशन एंड अथॉरिटी मिलती है, लेकिन ये तब होता है जब ये फुली इंडिपेंडेंट हो, ये पूरा डिपेंडेंट है आपका फिश सिंबल। देख सकते हैं कि मल्टीपल्स लाइन आकर एक दूसरे को यहाँ पर काट रही है। तो इस कंडीशन में ये इस बात को दर्शा रहा है कि आपका आपके काम में बहुत ज़्यादा ध्यान है नहीं, फोकस में कमी है और बहुत ज़्यादा डेडिकेशन भी काम के प्रति नहीं है। इसीलिए यहाँ पर आड़ी रेखा ज़्यादा है, जिसके कारण बार बार काम में, मन में, ध्यान में परिवर्तन होने जैसे योग निर्मित होते हैं। तो किसी भी काम से प्रॉपर नेम, रिस्पेक्ट, सक्सेस या वैल्यू, एक्सपेक्टेड गेन्स मिलना मुश्किल होता है और ये तब तक रहेगा जब तक सैटर्न पर आड़ी रेखा, क्योंकि अगर यहाँ पर लूप ऑफ सीरियसनेस नहीं होता तो सीधे के सीधे सैटर्न के अलावा सूर्य को जिम्मेदार ठहराया जाता कि आपका सूर्य खराब है, इसको रेमेडी आपको करना चाहिए। लेकिन ऐसा नहीं है। लूप ऑफ सीरियसनेस में सैटर्न की तरफ से बहुत ज़्यादा दबाव आता है, क्योंकि यही सैटर्न उदासीनता या फिर अनावश्यक चिंताएं देता है, इसीलिए इसके रेमेडी के बाद में स्थिति बहुत ज़्यादा सुधरती हुई दिखाई देती है। यहाँ पर आपकी मॉरलिटी को डाउन करना कोई मोटिव नहीं है, लेकिन सच से अवगत कराना मोटिव है, ताकि एक तो आपका आने वाला फ्यूचर के रिगार्डिंग आप अच्छे से प्लानिंग कर सकें, दूसरा जो रेमेडी सजेस्ट किया जा रहा है उसको स्ट्रांगली फॉलो कर सकें। बीच की इस रेखा को विद्या रेखा कहते हैं, तो इस कंडीशन में दूसरों को एडवाइस या सजेशंस अच्छे से दे पाते हैं। लूप ऑफ जैसे सीरियसनेस था, लूप ऑफ ह्यूमर की भी आकृति यहाँ थोड़ी बहुत बन रही है, जो हंसमुख हास्य कभी भी व्यक्तित्व देती है। जब भी यहाँ पर थोड़ी बहुत आड़ी रेखा होती है तो किसी पार्टनर से या अपने किसी व्यक्ति से धोखा मिलने के चांसेस मनी मैटर में देखने को मिलता है। इसलिए कभी पार्टनरशिप में इन केस अगर बिजनेस करने का मन तो मत करिएगा, तो उसमें नुकसान होने के चांसेस दिखाई दे रहे हैं। इसके अलावा स्क्वायर का जो साइन होता है ये मल्टीपल लैंग्वेजेस के नॉलेज में इंटरेस्ट देने लगता है। कम्युनिकेशन स्किल्स जैसी चीज़ें धीरे धीरे कर स्ट्रॉन्ग होती दिखाई पड़ने लगती है और वेल्दी पर्सनैलिटी का ये इंपॉर्टेंट साइन होता है। लेकिन क्या हो रहा है कि जो आपका यहाँ पर बुध पर्वत है वो दब रहा है, तो इस कंडीशन में बहुत सारी बातें जो मन के अंदर दबाते हैं तो दूसरों की नेगेटिविटी भी बता दे, मतलब छुपा लेते हैं ताकि सामने वाले को बुरा ना लगे। और समय पर अपनी बात ना कह पाने के कारण जब वार्तालाप खत्म हो जाती तब बड़े अच्छा ख्याल आता था कि अरे ये बात भी कह देना था, ज़्यादा ठीक रहता। अब यूनियन लाइन में आप देखेंगे तो आपकी एक, दो और इधर बहुत हल्की सी एक, एक और यूनियन लाइन दिख रही है। तो यूनियन लाइन जब इस प्रकार से होती है तो एक से ज़्यादा बार गहरा अटैचमेंट या रिलेशन को बिल्ड करती है। इसमें जो सेकंड वन लाइन है देखिए वो कितनी ज़्यादा स्ट्रॉन्ग है। तो अगर आपका यह जो रिलेशन ये अगर सेकंड नंबर का है तो आपके हथेली में तो पूरे चांसेस दिख रहे हैं बहुत स्ट्रांगली रन होने के, क्योंकि एक तो ज़िद्दीपन भी आपके अंदर दिख रहा है ज़्यादा, तो अपने ज़िद को कैसे भी कर आप पूरा करेंगे ही। और जब सेकंड लाइन एक प्रकार से कोई भी यूनियन लाइन जब इस प्रकार से एकदम स्ट्रेट होती है तो एक दूसरे को एक समान तवज्जो देते हुए फिर देखने को मिलते हैं।
हृदय रेखा की स्थिति में नीचे की तरफ रेखाएं और ऊपर की तरफ दोनों तरफ रेखाएं हैं, तो ये good sense of humour and flirty romantic nature भी देता है और मातृभक्त भी बनाता है, तो माता पिता के भी अच्छे सेवक देखने को फिर मिलते हैं। और हृदय रेखा संबंधी विषय पे देखें तो यहाँ पर आपकी जो हार्ट लाइन है इससे बहुत इंपॉर्टेंट एक लाइन निकल के सीधे माइंड लाइन में मर्ज हो गया। तो इस कंडीशन में बहुत बड़े लेवल का इमोशनल या मेंटल लेवल का सेक्रीफाइस आप जैसे ज़्यादा करते हुए देखने को मिलते हैं और वो पीरियड आपके जीवन में थर्टी सेवन के आसपास का रहेगा। इसका जो हृदय रेखा है वो यहाँ पर एक बार सैटर्न पर ब्रेक ली, फिर उसको ओवरलैप करके जुपिटर पे गई है। सैटर्न पर ब्रेक लेने के कारण यह थोड़ा हिडन टाइप का नेचर और सीक्रेटिव पर्सनैलिटी को बिल्ड करता है, तो अपने सारे इमोशंस दूसरों के सामने नहीं निकाल पाते, थोड़ा हाइड करते हुए देखने को मिलते हैं और ओवरलैप करने के कारण ये इमोशन, इमोशनल लेवल की पर्सनैलिटी को बिल्ड करता है। इधर से एक शाखा निकल के जो प्योर जुपिटर पे जा रही है इसे वर्कोहोलिक पर्सनैलिटी कहते हैं। इस कंडीशन में खाली बैठना पसंद नहीं होता, कुछ ना कुछ वर्क करना, अपने आप को बिजी रखना, किसी न किसी काम में इंगेज रखना, आशावादी किस्म का व्यक्तित्व होना, इस प्रकार के कॉम्बिनेशन ये देता है। और ये जब शनि से शनि के अलावा गुरु से पूरा जब हृदय रेखा कनेक्टेड होता है तो ये बहुत ज़्यादा ही honest loyal type of personality को इंडिकेट करता है। और इस कंडीशन में दिल के साफ सुथरे व्यक्तित्व को और काम को ज़्यादा तवज्जो देने जैसे योगों को और एक प्रकार से बैलेंसिंग पर्सनैलिटी को, यानी इमोशंस, प्रैक्टिकलिटी सबको बैलेंस करने जैसे योगों को भी निर्मित करता है। बहुत सारी रेखा मंगल की तरफ से आ रही है जो एक प्रकार से एग्रेशन, फ्रस्ट्रेशन एंड इरिटेशन दे रही है, उम्र अराउंड ट्वेंटी फोर फाइव के एज तक, और ये मांगलिक योग का भी निर्माण करती, इसीलिए कुंडली मिलान करके मैरिज करना इंपॉर्टेंट होता है। और मांगलिक योग में उम्र इक्कीस और उम्र अट्ठाईस के बाद में ही मैरिज किया जाता है, उसके बीच में मैरिज होना ठीक नहीं होता है। तो ये एक बार चेक कर लीजिएगा आप। और माइंड लाइन इस प्रकार से जो इंडिपेंडेंट चल रही है ये बहुत ज़्यादा हिम्मती स्वभाव, बहुत ज़्यादा ही बुद्धिमान और बहुत इसीलिए बहुत ज़्यादा स्टबन बनाती है। और इस कंडीशन में अपने ज़िद को किसी भी तरह से आप जैसे ज़्यादा पूर्ण करने वाले होते हैं और जितना भी रिस्क है अपने खुद के दम पर लेना फिर पसंद करते हैं। अब ये जो माइंड लाइन है ये आपका कंटिन्यू चलते हुए हल्का सा डिक्लाइन हुआ है, तो ये थोड़ा आपको डीप थिंकर बनाएगा, थोड़ा चतुर चालाक भी बनाएगा, क्योंकि बायफोर का साइन में क्या होता है कि काम में परिवर्तन नहीं करते, काम के तरीके में परिवर्तन करते हुए देखने को मिलते हैं। इसलिए अंततः जो भी डिज़ायर एम्बिशंस होता है वो सब फुलफिल होता है। और ये जितनी भी रेखाएं अननेसेसरीली यहाँ पर आ रही है ये सब आपकी मंगल की रेखाएं जो आपको मेंटल स्ट्रेस प्रेशर आने वाले समय में भी दे सकती है। इसीलिए मंगल शांति के अतिरिक्त आप अंगारक जो है यहाँ पर उज्जैन में जा कर के अगर भात पूजा कराएं या फिर कहीं भी भात पूजा जो है मंगल देव के अतिरिक्त करा सकते हैं। उससे मंगल के जो दुष्परिणाम है, मंगल के दुष्परिणाम में क्या होता है कि रिलेशन स्ट्रांगली बिल्ड नहीं हो पाता, लव मैरिज इश्यूज़ या मैरिज इश्यूज़ ये देता है। मेंटल स्ट्रेस प्रेशर कहीं ना कहीं से आते हुए देखने को मिलता है, फेलुअर हर छोटी छोटी चीज़ों में भी होते हुए देखने को मिलता है। मेंटल स्टेबिलिटी ना होने के कारण स्टडीज़ में रुकावट और प्रोफेशनल लाइफ में भी डिफ़िकल्टीज आने लगता है। और फिर ये डिपेंड करता है कि कुंडली में कहाँ बैठा है, तो उस उस क्षेत्र के रिगार्डिंग, उस जगह के रिगार्डिंग जो स्ट्रेस है वो भी आता है। तो ये सारी चीज़ें आपसे आपको निजात मिलेगा वो पूजा कराने से। और उसके बाद में बहुत ज़्यादा इंटरनल पीस, हैप्पीनेस, स्टेबिलिटी और मैरिड लाइफ सक्सेसफुल होते हुए फिर देखने को मिलेगा। करियर की बिहाफ पर जहाँ तक बात करें तो करियर के लिए सबसे पहले तो आपको सैटर्न को ठीक करना है, तब सन ठीक होगा और तब जाकर लक लाइन की स्थिति बहुत स्ट्रांग हो पाएगी। लाइफ लाइन के फॉर्मेशन में देखेंगे तो यहाँ पर देख पाएंगे कि एक आइलैंड का फॉर्मेशन बचपन में दिख रहा है, दे रहा है। तो बचपन में स्वास्थ्य संबंधी विषयों में आपको तकलीफ परेशानी ज़्यादा रही है। अभी भी कहीं ना कहीं थोड़ा सा स्ट्रेस प्रेशर लाइफ में है और आगे चल के लाइफ लाइन का फ्लो बहुत स्मूथ होता दिखाई दे रहा है। बहुत सारी सपोर्टिव लाइंस यहाँ पर आकर के जुड़ रही हैं और वो उम्र अट्ठाईस उनतीस का समय है, तो इस कंडीशन में स्पाउस का, दूसरों का, स्ट्रेंजर का सपोर्ट अच्छा मिल पाएगा, जिससे स्ट्रेस वरीज ख़त्म रहेगा। और लाइफ लाइन का जो फ्लो है वो थोड़ा थोड़ा बाहर की तरफ भी जा रहा है, तो बर्थ प्लेस से दूर सेटलमेंट के जो चांसेस है वो भी यहाँ पर कुल मिलाकर के बढ़िया दिखाई दे रहे हैं। इंटरनल मार्स की स्थिति ठीक होने के कारण शारीरिक गठन, बल, ऊर्जा और मानसिक बल दोनों ठीक रहता है। फिजिकल फिट, मेंटली अलर्ट दोनों रहते हैं। फोकस जब भी किसी काम पे अच्छा किया जाए तो उस काम को डेफिनेटली अचीव कर पाते हैं, इसलिए will power आप जैसे जातकों का बहुत बढ़िया होता है। और बहुत ज़्यादा ही मानसिक व शारीरिक रूप से मजबूती होने के कारण हौसला, जुनून, पराक्रम और सहनशीलता बहुत बढ़िया होती है। इसलिए एग्रेशन पर ज़्यादा कंट्रोल नहीं हो पाता, जिसका मंगल बहुत मजबूत होता है। शुक्र भी इवन डेवलप ठीक है, जो कि कला प्रेमी, साहित्य प्रेमी, luxuries, royalty, life style, fashion, beauty और इंटीरियर डिज़ाइनिंग के प्रति अच्छा इंटरेस्ट, नॉलेज और एक प्रकार से यूनिक चॉइसेस और कभी भी अपने स्टैंडर्ड ऑफ लिविंग से ज़्यादा कॉम्प्रोमाइज़ नहीं कर पाना, ब्रांडेड चीज़ें ज़्यादा पसंद आना, ये सब कॉम्बिनेशन देता है। जितनी भी आड़ी रेखाएं सब अननेसेसरीज वरीज होती हैं, जो कि ओवर थिंकिंग, नेगेटिव थिंकिंग या फैमिली प्रेशर से आता है। अननेसेसरीली ये फियर भी देता है। इसलिए लाइफ को बहुत ज़्यादा कूल कामली लेवें, बहुत ज़्यादा ईजी जितना हो सके अपने लाइफ को बनाए। बहुत ज़्यादा इस कंडीशन में स्ट्रेस वरीज लेंगे तो शुक्र और डिस्टर्ब होता है। तो शुक्र जब शुक्र मेन कारक है लव अफेयर का और सक्सेस का, तो अगर यहाँ पर इतनी आड़ी रेखा होने लग गई तो डेफिनेटली नेगेटिविटी आ जाती है। इसलिए ये चीज़ ना आए, इसलिए अपने आप को बहुत ज़्यादा कूल काम रखें, ईश्वर पर भरोसा रखें, खुद पर जो है एक प्रकार से एग्रेशन, सीरियसनेस और इमीडिएट एक्शन या डिसीजन लेने की टेंडेंसी बस से बचें। तो शुक्र आपको पीसफुलनेस, हैप्पीनेस और सारे डिज़ायर एंड एम्बिशंस कंप्लीट करके देगा। ये शुक्र आपका बहुत सही डेवलप्ड है। तो आप जैसे जातक तो बहुत ज़्यादा ग्रोथ करते हैं, खासकर एक प्रकार से फैशन और ये चमक धमक या लग्जरीज, इन सब के लाइंस में बहुत एक्सट्रीम लेवल का सक्सेस मिल पाता है इन सब सेक्टर में। और केतु की स्थिति वैसे देखा जाए तो सामान्य है। ये शुक्र आपको लंबी आयु, अच्छा स्वास्थ्य और सारे लग्जरीज कंफर्ट देगा। यहाँ से जो रे, ये रेखा निकल रही है एक, इसे इंट्यूशन लाइन भी कहते हैं। इस कंडीशन में पूर्वानुमान, आभास होते हुए भी देखने को मिलता है। और चंद्र की तरफ जब ऐसी आड़ी रेखा चल रही हो तो मन एकाग्रचित नहीं होता है। बार बार मन भटकना, ट्रैवलिंग का बहुत ज़्यादा शौक होना, ट्रैवलिंग करते समय इंटरनल पीस या हैप्पीनेस लॉन्ग डिस्टेंस ट्रैवलिंग में होना, ये कॉम्बिनेशन होता है। इसीलिए बर्थ प्लेस से दूर भी ग्रोथ होने के चांसेस ये ज़्यादा बढ़ा देता है। यहाँ पर जो moneytriangle है वो इनकम्प्लीट है, इसलिए पैसा आएगा ठीक, रुकने नहीं वाला है। और यहाँ से एक जो सूर्य रेखा निकली है ये इस बात को दर्शा रही है कि आपका सूर्य जैसे ही थोड़ा बहुत भी ठीक हुआ, आपको कहीं ना कहीं रिवॉर्ड, अवार्ड या फिर जो पोजीशन है काम में और job में वो कहीं ना कहीं अच्छा मिल पाएगा। वहीं देखेंगे लेफ्ट हैंड में तो यहाँ पर भी मून लक लाइन है, लेकिन इधर भी लक लाइन माइंड लाइन पर ही रुक रही है। तो अपने लिए गए डिसीजंस, बनाए गए योजना में कहीं ना कहीं परिवर्तन करते हुए देखने को मिलेंगे। और यहाँ पर बहुत सारी रेखाएं इस तरफ से नीचे की तरफ आ रही है, तो आप अपने हेल्थ के ऊपर भी ध्यान रखें, क्योंकि हेल्थ के रिगार्डिंग ये सारी रेखाएं माइनर इश्यूज एंड ट्रबल देने लगती है। तो ये सब चीज़ ना हो, इसलिए अपने हेल्थ को लेकर के कॉन्शियस रहना और कोई भी चीज़ ऐसा ना करना या फिर खान पान पे ध्यान रखना, जिन दिनचर्या पे अच्छा ध्यान रखना, ताकि हेल्थ के रिगार्डिंग मेजरली कोई स्ट्रेस ना आना। और सेल्फ में जब लकलाइन ऐसी निकलती है तो खुद के किए गए मेहनत और बनाए गए योजना से लाभ बहुत अच्छा मिल पाता है। तो आपका मेहनत कभी बेकार नहीं जाएगा, उस बात को ये श्योर कर। और जो एक सपोर्टिव माइंड लाइन दिख रहे हैं आप, ये करेज को बढ़ाती है, जो लड़ने की कैपेबिलिटी है या फिर संघर्ष की जो कैपेबिलिटीज़ है उसको इंक्रीज़ कर देता है। तो आपका जो पाम है वो कहीं ना कहीं बहुत सही दिखाई दे रहा है एक प्रकार से मैरिड लाइफ के लिए। ओवरऑल करियर के लिए तो सैटर्न के remedy की आवश्यकता है। बाकी देखा जाए तो सारे कंफर्ट्स एंड लग्जरीज अच्छी खासी आपके हथेली में दिख रहा है, इसीलिए आपके पास रिसोर्सेस हर प्रकार का रहेगा और कभी भी किसी भी प्रकार के रिसोर्सेस का ओवरऑल लाइफ कोई कमी रहने ही नहीं वाला है किसी भी रिसोर्सेस में। तो ये थी सबसे महत्वपूर्ण बातें आपके हाथ के रिगार्डिंग। आशा करता हूँ सभी प्रश्नों का उत्तर मिल गया हो। तब तक आप अपना ध्यान रखें। आपका बहुत बहुत धन्यवाद।